Hello students, welcome back to Hindi Mirror channel. सभी स्टूडेंट्स का हिंदी मिरर पर फिर से स्वागत है। अभी जो कंटेंट लेकर आए हैं PREVIOUS QUESTION PAPER, जिसकी एक श्रृंखला हमने चला रखी है। पहले हमने सेकंड सेम के अपलोड किए थे, उसके बाद हमने मास्टर के अपलोड किए हैं। सारे चार पेपर हम अपलोड करते हैं। अब इसके बाद आपके जो पेपर हम अपलोड कर रहे हैं BA 3rd YEAR के कर रहे हैं। और BA 3rd YEAR के पेपर में एक जो है इतना टाइम इसीलिए भी लग रहा है कि आपके दो पेपर होते हैं, फर्स्ट पेपर और सेकंड पेपर। पेपर भी आपका बहुत लेंदी होता है, जिसमें 15 जो आपके एमसीक्यूज़ आते हैं, उससे जो क्या है आपका पेपर बहुत लेंदी हो जाता है बताने के पर्पज़ से। अब यहाँ पर आपको बता देते हैं पेपर, पेपर सेकंड हमने सुबह आपको अपलोड किया था 2023 का, और अब हम लेकर आए हैं 2022 का। बस दो ही साल के आपको पेपर मिलेंगे, क्योंकि इससे पहले कोविड था, 21 22 में जो है एमसीक्यू बेस्ड हुए थे एग्ज़ाम, और उससे पहले सेमेस्टर था। ये चीज़ मैं कई बार बता चुकी हूँ। स्टूडेंट्स क्वेरीज भेजते रहते हैं कि मैडम और भी साल के अपलोड कीजिए, तो बिल्कुल क्लियर ये चीज़ आप देख लीजिए कि आपके पास अगर आपको कोई देता है कि किसका है या फिर 20 का है, तो वो पेपर सही नहीं है। यहाँ आपको हर चीज़ सही मिलेगी, पेपर आपको ओरिजिनल मिलेंगे और आपको जो जानकारी दी जाएगी, जो भी इंफॉर्मेशन यूनिवर्सिटी से संबंधित और भी कोई बात है उससे संबंधित, पेपर से संबंधित, नोट से संबंधित, कभी भी आपको यहाँ पर जो है मिसगाइड नहीं किया जाएगा। ठीक है, तो बने रहिए हिंदी मिरर के साथ ऐसे ही बेनिफिशियल वीडियो के लिए और हेल्पफुल वीडियो के लिए। फटाफट एक लाइक कर दीजिए और शेयर करना तो बिल्कुल मत भूलें, क्योंकि पेपर जो ओरिजिनल पेपर होते हैं बड़ी मुश्किल से मिलते हैं स्टूडेंट्स को, और अगर आप शेयर करेंगे तो ये जितने भी श्रीदेव सुमन स्टूडेंट्स हैं BA 3rd YEAR के, उन तक ये वीडियो पहुंच पाएगी आपके एक शेयर करने से। और लाइक आप इसलिए करिए क्योंकि आपके लाइक करने से पता चलता है कि वीडियो कितने स्टूडेंट्स तक पहुंच गई है। जितने लाइक होते हैं उतना ही हमें लगता है कि वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स के पास पहुंच रही है और सभी को इसका बेनिफिट्स हो रहा है। हमारा डालने का फ़ायदा तभी है जब सभी स्टूडेंट्स इसको देखें और उनको एग्ज़ाम की प्रिपरेशन अच्छे से कर पाएँ। अब यहाँ पेपर ट्वेंटी टू का पेपर सेकंड बी और यहाँ पर ए बी मैंने मॉर्निंग में भी बताया था कि दो पेपर होते हैं आपका, एक होता है उत्तरांचल का हिंदी साहित्य और एक आपका होता है जनपदीय साहित्य। उसके लिए मैं कोशिश करूँगी कि पेपर आपके एग्ज़ाम से पहले मैं अपलोड करूँ, लेकिन उससे पहले बता दूँ, आप जो बहुत ही पुरानी वीडियोज़ हैं उनमें जाकर आप चेक करेंगे तो जनपदीय साहित्य के PREVIOUS QUESTION PAPER शायद मैंने अपलोड किए हुए हैं।
चलिए देख लेते हैं, यहाँ पर प्रश्न पत्र तीन खंडों में विभक्त है, वही आ बा सा तीन खंडों में विभक्त। पहला खंड में वही पंद्रह नंबर का एक क्वेश्चन पूछा जाता है, पांच प्रश्न आपके दिए जाते हैं। अब देख लेते हैं किस तरह के प्रश्न यहाँ पर पूछे गए हैं। जो आपका ट्वेंटी थ्री का पेपर था वहाँ ज़्यादा क्वेश्चंस आपके फोर्थ यूनिट से पूछे गए थे। तो यहाँ हम देखना चाहेंगे कि कहाँ से ज़्यादा प्रश्न पूछे जा रहे हैं। तो इसका मतलब आपके जहाँ से क्वेश्चन बाईस तेईस में पूछे गए तो ज़्यादातर क्वेश्चन वहीं से बनेंगे। ज़्यादा मेहनत यूनिवर्सिटी नहीं करने वाली है, क्योंकि यहाँ पर आपके पेपर झुके तो भी उठकर आ सकते हैं। उसका रीज़न ये है कि अब सेमेस्टर आ चुका है, अब आगे ईयरली ख़त्म हो चुका है, तो नया कुछ जो है यूनिवर्सिटी नहीं अप्लाई करेगी, जहाँ तक कोशिश करेगी आपके पेपर वहीं से या फिर कहीं से भी वो उठाकर डालें। श्योर नहीं है, थोड़ा आइडिया है, हो सकता है यही अप्लाई हो, श्योर नहीं है, पहले ही बता रही हूँ, फिर भी आप बहुत अच्छे से प्रिपरेशन करके अपनी जाइएगा। अब यहाँ पर देखना है कि पंद्रह नंबर में पहला क्वेश्चन, उपन्यास के क्षेत्र में इला चंद्र जोशी के योगदान की विवेचना कीजिए। तो यहाँ पर जीवनी सीधी आपसे पूछ ली गई, उसमें कृतित्व, व्यक्तित्व सभी कुछ अच्छे से आप, अब लॉन्ग क्वेश्चन है, आप सोच रहे होंगे कि इसको लेंदी कैसे बनाया जाए, तो लेंदी इसको आप ऐसे बना सकते हैं, पहले इनका जीवन परिचय दीजिए, उसके बाद इनका पूरा व्यक्तित्व बताइए, कृतित्व बताइए इनके रचनाओं के बारे में, और जो इनकी रचनाएं हैं उसको थोड़ा थोड़ा आप मैटर वहाँ पर बता सकते हैं दो तीन का, ठीक है, तो उससे लेंदी हो जाता है। चलते हैं आगे। गोविंद चातक कृत्य बांसुरी बजती रहे के नायक का चरित्र चित्रण कीजिए। तो सभी को पता है बांसुरी बजती रहे का नायक जो है बीजानंद है, तो यहाँ पर चरित्र चित्रण करना है। इसके बाद है डॉक्टर श्याम सिंह शशि की काव्यगत विशेषताओं की समालोचनात्मक विवेचना कीजिए, तो ये भी प्रश्न अच्छा है। पत्थर और पानी सांस्कृतिक विरासत को संजोए हुए हैं, समीक्षा कीजिए। तो सांस्कृतिक विरासत क्यों सजोए हुए हैं पत्थर और पानी में, यही लेखक ने बताने की कोशिश की है। तो इसको आप अच्छे से पढ़ेंगे तो जो इसका सारांश है उसको थोड़ा सा आपको मॉडिफाई करके इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ढालना होगा। चलते हैं आगे, बस करना वही है आपको। कहानी कला के आधार पर एक नाम एक विश्वास कहानी की समीक्षा कीजिए। समीक्षा में हमें क्या करना है कि एक नाम एक विश्वास में क्या अच्छा है, क्या उद्देश्य है और क्या आपको ऐसा है जो नहीं होना चाहिए था, तो वो आपकी एक समीक्षा होती है। तो आप देख रहे हैं कि यहाँ पर सिर्फ दो ही क्वेश्चन आपके, एक ही क्वेश्चन आपका पूछा गया है, कहाँ से, फोर्थ यूनिट से, बाकी आपके फर्स्ट सेकंड थर्ड यूनिट से पूछे गए। तो इसका मतलब हर यूनिट से यहाँ क्वेश्चन पूछ लिया गया। अब आते हैं शॉर्ट क्वेश्चन पर। शॉर्ट क्वेश्चन में सौ शब्दों का मैंने कहा है पैटर्न थोड़ा सा बदलिएगा लिखने का, कभी सौ ही शब्द लिख कर आएँ। वही पाँच नंबर का एक, आठ के आठ आपको करने होते हैं। प्रत्येक प्रश्न का अंक पाँच है। रोटी की महक कहानी का उद्देश्य लिखिए, एक नाम एक विश्वास कहानी का सारांश लिखिए, एक नए किस्से का जन्म कहानी की भाषा शैली पर प्रकाश डालिए। तो देख रहे हैं फोर्थ यूनिट से क्वेश्चन बन चुके हैं। लंगड़ी किरण नामक कविता सामान्य परिचय और इसके केंद्रीय भाव को स्पष्ट कीजिए। मंगलेश नरवाल की छुपन छुपाई कविता का मूल भाव स्पष्ट कीजिए। तो सारे देखिए फोर्थ यूनिट से हैं, यानी कि पाँच क्वेश्चन, और वहाँ पर चार पूछे गए थे लगातार आपसे, यहाँ पाँच पूछ लिए गए हैं। तो इसका मतलब आपकी फोर्थ यूनिट से शुरू के चार से पाँच क्वेश्चन फोर्थ यूनिट से ही आने वाले हैं। अब है जहाज का पंछी उपन्यास का उद्देश्य का संक्षेप में वर्णन कीजिए। क्या दिखाना चाहता है लेखक यहाँ पर इस उपन्यास के माध्यम से कि बेरोजगारी है, वो व्यक्ति कुछ भी करने को तैयार हो जाता है और वो सोचता है कि जिसने उसने स्टडी की है वो काम उसके लायक नहीं है और वो काम पर काम छोड़ता चला जाता है। वही चीज़ यहाँ पर दिखाई गई है, बेरोजगारी आप फोकस करके चल सकते हो। गोविंद चातक ने बांसुरी बजती रही नाटक में किन सामाजिक समस्याओं को उठाया है? तो पता ही है आपको, यहाँ पर दहेज की भी समस्या है और जो है आपका ऊंच नीच की भी समस्या है। काफ़ी समस्याएं गोविंद चातक ने बांसुरी बजती रही नाटक के माध्यम से दिखाने की कोशिश की है। यहाँ पर अग्निसागर की तीसरी दिशा उपलब्धि मानव जीवन में बढ़ती भौतिकता की लालसा दुरुपयोग का प्रतीक है, स्पष्ट कीजिए। सही बात है, बिल्कुल। आजकल जो भौतिकता के कारण हमारी जो दुरुपयोग हम कर रहे हैं वनों का, जल का, तो इन सब के बारे में उन्होंने दिखाने की कोशिश की है अग्निसागर के माध्यम से। चलते हैं आगे। जहाज का पंछी उपन्यास समर्पित है किसी को? निराला प्रसाद, सुमित्रानंदन पंत को या फिर महादेवी वर्मा को? बताइए किस लेखक को समर्पित है ये। जहाज का पंछी उपन्यास के लेखक का नाम बिल्कुल आपके क्वेश्चन में ये पूछा गया है। चलते हैं आगे। बांसुरी बजती रही क्या है? फिल्म है, कहानी है, उपन्यास है या फिर नाटक है? ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है और काफ़ी स्टूडेंट यही बात भूल जाते हैं कि वो उपन्यास पढ़ रहे हैं, कहानी पढ़ रहे हैं, नाटक। तो आपको बता दें आपकी फर्स्ट यूनिट जो है वह उपन्यास है, सेकंड यूनिट आपकी नाटक। बहुत से स्टूडेंट्स जो हैं भूल ही जाते हैं, तो यहाँ पर आपको बता दें कि बांसुरी बजती रही आपका नाटक है। अब चलते हैं आगे। बीजानंद को बजाने का शौक था क्या? तबला, बांसुरी, गियर या फिर सारंगी? नेक्स्ट क्वेश्चन, अग्निसागर काव्य का मुख्य पात्र कौन है? मनु है, श्वेतकेतु है, ईरा है या मेधा ऋषि हैं? नेक्स्ट क्वेश्चन, शास्त्रों के अनुसार मनुओं की संख्या है, कितने मनु हुए हैं? ग्यारह, चौदह, बारह या फिर बीस। इसके बाद एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने की क्रिया को क्या कहा जाता है? यात्रा, घुमक्कड़ी, स्थानांतरण या पर्यटन। अब देखिए चारों ऑप्शन आपको लग रहे होंगे कि चारों ऑप्शन सही हैं, लेकिन इन्होंने कहा है कि स्थान से दूसरे स्थान पर जाने की क्रिया को क्या कहते हैं, तो ये आपको फोकस करना है। पत्थर और पानी के लेखक बिल्कुल आपके क्वेश्चंस इसके पूछे जा चुके हैं, सभी को पता होना चाहिए। पहाड़ी क्षेत्र में बहने वाली नदियों को क्या कहा जाता है, ये लेखक ने अपने चैप्टर में बताया है, तो वहाँ से आप इसका आंसर ढूंढेंगे और वही आंसर लगाएंगे, बहती, काली, गोरी या फिर गा, गाढ़, ठीक है। यहाँ पर आगे है रोटी की महक कहानी का मुख्य पात्र है लाला राम, दीनानाथ, रामनाथ या फिर छविनाथ। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक नाम एक विश्वास के रोटी की महक में वो कांच चबाने के लिए मजबूर हो जाता है, थोड़ा याद कीजिए पता चल जाएगा। एक नाम एक विश्वास के लेखक हैं हरिदत्त भट्ट शैलेश, मधुरेश, विद्यासागर नौटियाल, इनमें से कोई नहीं को एलिमिनेट कर दीजिए, इनमें से ही हैं, बताइए कौन है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, अरविंद इनमें से किस कहानी का पात्र है? एक नए किस्से का जन्म, गदल, मानसी या फिर ममता। चलते हैं आगे। लगड़ी किन्नर के रचयिता हैं, ये पहले भी पूछा गया था आपसे और फिर पूछा गया है। पार्थसारथी डबराल, चंद्र कुंवर बर्तवाल, लीलाधर जगूड़ी या फिर इनमें से कोई नहीं। तो बताइए जल्दी से, इनमें से कोई नहीं है या फिर कोई है। पहाड़ पर लालटेन है किसका है? उपन्यास है, कहानी संग्रह है, कविता संग्रह, एकांकी संग्रह। तो पहाड़ पर लालटेन का पिछली बार भी क्वेश्चन पूछा गया था, मंगलेश डबराल का है और क्या है ये बताना है। पत्थर और पानी की जो कृति है उसकी भूमिका किसने लिखी है? अज्ञ ने, जगूड़ी, पंत ने या पंकज बिष्ट ने? ये क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है, थोड़ा इसको ध्यान दीजिएगा। आप फटाफट लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए, और जो स्टूडेंट्स अभी तक हिंदी मिरर से नहीं कनेक्टेड हुए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है, तो एक सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा।